दोस्तो आज के समय में बहुत सारे पुशु वालकों को यह पता ही नहीं है कि जब पुशु का बच्चा पाइदा होता है वो पाइदा होने के बाद उस बच्चों को कितने दिन में पानी पीलाना चाहिए और कितना पीलाना चाहिए तो दोस्तो आज हम इसी समझ्चा के उपर इस वीडियो में चर्चा करने वाले दोस्तो जब बच्चा पैदा होता है तब बच्चे के शरील में सतर से असी प्रतिशात पानी होता है वो पानी खून में, हड्डिय में तथा अन्य अंगों में रहता है बच्चे के शरील का तापमा सही रखने के लिए तथा प्राकोर्तिक और टाकव चीजे जैसे के पेशाव, गोबर, बाहर निकालने के लिए पानी की जर्रोत होती है ऐसे में बच्चों को कितना पानी देना चाहिए हम सुब को पता है पानी में बहुत सारे बैक्टरिया तो था प्रोटोजोह होते ऐसे में हम बच्चों को ऐसा प्रोटोज हुआ और बैक्ट्राइक तो पानी देंगे तो बच्चों को उद्रस लग सकती है इसलिए जब बच्चा पंदरा से बीज दीन का हो जाए तो बच्चों को साब सुत्रा पानी देना चाहिए लेकिन पानी पिलाना है मतलब ऐसा नहीं कि बच्चे को जितना चाहिए उतना पिलाए क्योंकि आज के समय में बच्चों को हम दूद बकेट में दे रहे हैं ऐसे में जब हम उस पकेट में पानी पिलाएंगे तो बच्चा दूद समझ कर पानी पिता है रहता है और फिर बच्चे को जादा पानी पीने से 10 लग जाती है इसलिए बच्चे को 15 दिन के बाद दिन में आधा से 1 लिटर पानी पीलाना चाहिए और धिरे धिरे ये मातरा बड़ा लेनी चाहिए जब बच्चा 60 दिन का हो जाए तब बच्चे को दिन में 4-5 लिटर पानी देना जाए पर याद रहे बच्चे को सापसुत्रा पानी पिलाना है गंदी नाली या तथक नहर का पानी तलाब का पानी नहीं पिलाना है जब ऐसा ही पानी हो तब आप पानी में पानी साप सुत्रा करने वाले दवाई या डाल कर पानी को साप सुत्रा करके बच्चों को पीला सकते हैं और शुत्रा कर थेूं